दोस्तों ये प्रेस है और हम इसे अभी रिपेयर कर रहे हैं। तो अभी हम प्रेस इसको अभी पूरा ओपन कर रहा हूँ। पूरा ओपन करने के बाद हम इसे देखने वाले हैं, रिपेयर करने वाले हैं कि इसमें क्या-क्या फॉल्ट है। तो अभी मैं इसे पूरा ओपन कर लेता हूँ, उसके बाद आगे का जो है प्रक्रिया करने वाले हैं। तो ये पूरा प्रेस ओपन स्क्रू से कर देंगे। तो यहाँ पे स्क्रू से मैं खोलता हूँ, पूरा प्रेस जो है खोल दूँगा। उसके बाद आगे जो है देखेंगे कि इसमें क्या-क्या फॉल्ट हो रहे हैं। तो दोस्तों प्रेस हमारी ओपन हो गई है। अब दोस्तों हमें ये सीरीज बोर्ड में लगा के टेस्टिंग करना है कि इसमें क्या-क्या ख़राब है, क्या नहीं ख़राब है। तो दोस्तों यहाँ पे मैं इसमें जो है दो वायर जो है मैंने सीरीज बोर्ड में लगाए हुए हैं, सीरीज लीड लगे हुए हैं। तो मैं इसमें ये प्रेस की लीड को ही लगा दे रहा हूँ और इसको अभी टेस्टिंग करता हूँ। देखिए दोस्तों हमारी प्रेस काम नहीं कर रही है। तो दोस्तों ये एलिमेंट के दो दिख रहा है, दो पॉइंट एलिमेंट के हैं, तो मैं इस पर लगा रहा हूँ। देखिए दोस्तों हमारे प्रेस का एलिमेंट सही है और ये देखिए वर्क कर रहा है। ये देखिए बल्ब को हाफ में चलना चाहिए, तो हमारा एलिमेंट तो सही है। अब आगे हमें देखना है कि क्या काम क्यों, क्या चीज़ काम नहीं कर रही है। तो मैं इसका एलिमेंट अभी तो चेक कर चुका हूँ और इसके कट को भी चेक करता हूँ, काम कर रहा है नहीं कर रहा है। तो दोस्तों ये इसका कट काम नहीं कर रहा है। देखिए दोस्तों ये कट जो है काम नहीं कर रहा है। तो दोस्तों हम देखते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम आ रही है। तो दोस्तों इसका हम यहाँ से देखने वाले हैं कि इसमें क्या-क्या है इसके अंदर। तो दोस्तों ये मैंने इसको खोल दिया है और ये देखता हूँ इसमें क्या है। ये देखिए इसमें दोस्तों एक फ्यूज़ अंदर से लगा हुआ होता है, तो मैं इस फ्यूज़ को भी चेक कर रहा हूँ कि ये काम कर रहा है या नहीं कर रहा है। देखिए दोस्तों ये फ्यूज़ ही हमारा ख़राब है। तो इसमें हम देख रहे हैं कि फ्यूज़ जो है काम ही नहीं कर रहा है। तो इसके लिए हमें एक छोटा सा हल्का सा एक वायर लेना है। तो मैं इसमें एक छोटा सा हल्का सा ही देखिए इस तरह से वायर को मैं लगा देता हूँ।
इस तरह से अच्छी तरह से टाइट कर देना है, जिससे कि वो है स्पार्किंग ना करे। और ये जो है यहाँ पे इस तरह से लपेट के टाइट कर देना है और इसको जो है मैंने लगा दिया है और उसके बाद मैं इसे चेक करने वाला हूँ। ये देखिए हमारा काम करने लगा है फ्यूज। अब देखता हूँ देखता हूँ कि इसका जो है, देखिए प्रेस भी काम करने लगी है। तो ये देखिए डाउन भी हो रही है सप्लाई। तो दोस्तों आगे हम इसको अब इसको जो है बंद कर देंगे। हमारी प्रेस अब सही हो चुकी है। तो दोस्तों इसको उस, जिस तरह से मैंने खोला था उसी तरह से अब हम इसे फिर से फिट कर देंगे। तो इसे पूरा कंप्लीट कर देना है। इस तरह से दोस्तों पूरा कंप्लीट फिर से कर देना है। तो मैं इसको कंप्लीट कर दिया हूँ। अब इसको जो है आराम से पूरा कस देना है। जिस तरह से मैंने खोला था उसी तरह से इसको फिट कर देना है। इसे जो है ये इस चीज़ की ध्यान रहे, नीचे जो हड्डियाँ जो लगी थी वो फिर से लगानी है, नहीं तो ये फिर सही से अगर नहीं बंद करेंगे इसे तो ये नीचे से जो है इसकी सही से बैठेगा नहीं। अगर बैठ नीचे के लिए ज़्यादा दब जाएगा तो हमारी जो ऊपर फाइबर है वो पिलक जाएगी। तो इसीलिए हमें सही से इसकी हड्डियाँ लगा के और इसे सही से कस देना है। तो इसके मैं पे स्क्रू लगा के पेचों को कस देता हूँ। तो ये देखिए हमारा पूरा प्रेस धीरे धीरे रेडी हो चुका है। जिस और पूरा कनेक्शन कर देता हूँ। तो दोस्तों ये देखिए इस तरह से स्क्रू जिस तरह से खोले थे उसी तरह से स्क्रू सभी लगा देना है और सही से इसे बंद कर देना है। तो मैं इसके सारे कनेक्शन कर देता हूँ। तो ये देखिए हमारी प्रेस रेडी हो चुकी है। अब इसकी हमें कनेक्शन करने हैं और ऊपर का कवर भी लगाना है। तो मैं कवर जो है इसका एलईडी यहाँ पे जो है लगा हुआ था वो मैं इसमें लगा देता हूँ और इसका कवर भी लगा देता हूँ। तो कवर भी अच्छी तरह से कस देता हूँ और यहाँ से जो कटा लगा हुआ है उसको सेट कर लें और सही से लगा दें। तो ये मैंने इसको लगा दिया है और कस दिया है अच्छी तरह से। तो कवर हमारा लग चुका है।
तो ये हमारा कवर रेडी हो गया है। अब हमारी प्रेस रेडी हो चुकी है। तो अब हमें दोस्तों क्या करना है, इसके लिए अब हमें वायर का कनेक्शन कर देना है। तो दोस्तों ये रेड वायर मैं इसमें लगा देता हूँ और ये ब्लैक वाला वायर तो ब्लैक में लगा देता हूँ। दोस्तों अब हम इसको पूरा रेडी कर कर चुका हूँ। ये देखिए दोस्तों इसका कट यहाँ मैं चेक कर रहा हूँ इसे। ये देखिए सप्लाई इसमें आ गई है और ये देखिए दोस्तों, ये देखिए गर्म होने लगी है हमारी प्रेस, कट का काम करने लगा है। देखिए दोस्तों हीट भी हो गई है बहुत ज़्यादा, ये छू नहीं पा रहा हूँ मैं, इतनी हीट हो रही है बहुत ज़्यादा है। तो हम।